हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocabulary की एकदम basic से। जिनको कुछ भी नहीं आता वो भी सीख सकते हैं vocab. तो आज हमारा डे फाइव है और कह सकते हैं कि एपिसोड फाइव है, और हम इसमें सीखते हैं vocab एकदम Mnemonics की मदद से या फिर पिक्चर की मदद से। जिनकी Mnemonics नहीं बन पाती है उनको पिक्चर की मदद से हम सीख लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना क्लास। और जैसा कि आपको पता है कि अभी तक चार क्लासेज हो चुकी हैं हमारी, तो हम बहुत सारे vocab के वर्ड्स लर्न कर चुके हैं। हो सकता है कि बहुत सारे वर्ड्स के मैं प्रोनाउंसिएशन ऐसे नहीं कर पाता हूँ, तो मैं इसलिए नहीं करता हूँ कि ताकि आपको सिखाता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि प्रोनाउंसिएशन कैसे करना है, पर मैं कुछ वर्ड्स के प्रोनाउंसिएशन ऐसे करता हूँ लेमैन लैंग्वेज में, ताकि आप सीख सको, आपको याद हो सके कि उसमें कौन से वर्डिंग्स यूज हुए, ताकि अगर आपको जब exam में है कि जहाँ पे इनकरेक्टली स्पेल्ड या करेक्टली स्पेल्ड ढूंढना, तो वहाँ पे भी आपको फ़ायदा हो और आप अपने से खुद से तोड़ सको वर्ड को और अपने Mnemonics बना सको। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का वर्ड है हमारा अकाउंटेबल। अकाउंटेबल का मतलब होता है जवाबदेह, जिसके Synonyms की बात करें तो होगा आंसरेबल, रिस्पॉन्सिबल, लाइबल। Antonyms की बात करें तो इररिस्पॉन्सिबल, अनअकाउंटेबल होगा। तो अकाउंटेबल मतलब जवाबदेही। तो आप इसको ऐसे तोड़ सकते हैं Mnemonics में कि अगर आपको कोई काम मिला हो, कौन सा काम, कि टेबल को काउंट करना है, काउंट टेबल। अगर आपको अकाउंट टेबल, ए ऐसे कह सकते हैं ना कि ए तुम टेबल को काउंट करो, ए काउंट द टेबल, तो आपके ऊपर एक जवाबदेही होती है कि आपको पता करना है कि कितने टेबल है, और उसमें से कुछ मिसमैच हुआ तो उसके आंसरेबल आप होते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी आप पे चली आती है। तो कह सकते हैं ए काउंट द टेबल, मतलब आप उसको एक जवाबदेही दे रहे हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे हैं, तो वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। चलिए नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट वर्ड है अकॉर्टमेंट्स। अकॉर्टमेंट्स का मतलब होता है उपकरण, जिसको कह सकते हैं इक्विपमेंट्स। Synonyms हो जाएगा किट, एपरेटस। Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा अनवेल्ड, अनफास्टेन, अनसपोर्टिव। तो अकॉर्टमेंट्स मतलब होता है उपकरण, इक्विपमेंट्स। तो ये देख सकते हैं कि आर्मी लोग के लिए ये किट बहुत ही ज़रूरी होता है, इनसे पता चलता है कि वो किस रैंक पे है, आर्मी में है, नेवी में है, पुलिस में है, जिसमें भी है, तो ये उनके एक इक्विपमेंट्स होते हैं। तो चलिए नेक्स्ट की बात करें, इसके कोई Mnemonics नहीं होंगे तो आप इसको ऐसे ही यूज कर सकते हैं कि इक्विपमेंट है एक। और कोई रेजिमेंट है, रेम से लिख सकते हैं कि अगर कोई किसी रेजिमेंट में है तो उसको क्या चाहिए, उसको एक किट चाहिए, उसके जो तमगे होते हैं वो सब रहे तो पता चलता है कि वो किस रेजिमेंट से है। तो ऐसे करके याद कर सकते हैं रेजिमेंट से रेजिमेंट। चलिए नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एक्रियू। एक्रियू का मतलब होता है इकट्ठा करना, जिसको हम कह सकते हैं एक्यूमुलेट, कलेक्ट। Synonyms की बात करें तो रिजल्ट, अराइज, और Antonyms की बात करें तो डिस्पर्स, स्कैटर। तो ऐसे कर सकते हैं, आर यू ई को रुई लिख सकते हैं, रुई। तो आप हो, आपके दोस्त हैं, तो आप क्या कहते हो, अरे आओ यार कुछ रुई इकट्ठा करें। तो रुई को हम क्या करेंगे, कलेक्ट करेंगे। अगर हमारे पास कम है, कम रुई है, तो हम उसको इकट्ठा करेंगे। तो आप कह सकते हो एक्रू, आओ थोड़े रुई जमा करें, ऐसा करके आप एक्रू कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एक्यूरेट। एक्यूरेट का मतलब होता है शुद्ध, इसको बोलते हैं प्रिसाइज, करेक्ट, एग्जैक्ट, मेटिकुलस, इसके सिनोनिम्स है। अगर Antonyms की बात करें तो इनएक्यूरेट। अगर आप कहीं पे निशाना लगा रहे हो, अगर बीच में लग गया एकदम सही पॉइंट पे, तो क्या बोलते हैं, एक्यूरेट हो गया। तो कोई भी चीज़ को क्योर करते हैं कब, जब वो एकदम उस क्योर करना हो कोई भी चीज़ को, तो क्या करते हैं, एक्यूरेट। एक्यूरेट ही शुद्ध ही करेंगे ना। क्योर मतलब होता है किसी भी चीज़ में से कोई भी खामी निकालना। अगर डिजीज है तो वो खामी है, उसको निकालते हैं। तो एक्यूरेट, इसमें क्यूरे क्योर का एक सेंस आ रहा है, तो शुद्ध आप ले सकते हैं ऐसे प्रोनाउंसिएशन पे एक्यूरेट, तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट है एक्यूरेटली। एक्यूरेटली उसी का, उसी से मिलता जुलता शब्द है शुद्धता से, correctly, precisely, on the mark, ये इसके सिनोनिम्स हो गए। Antonyms की बात करें तो इम्प्रेसी, इम्प्रेसाइज और इनएग्जैक्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बंदा एकदम एक्यूरेट मेजर ले रहा है। अगर स्केल का यूज करते हैं तो हम क्या करते हैं, मेजर हमारा एक्यूरेटली हो। अगर हम कोई भी चीज़ बना रहे हो तो अगर मेजरमेंट एक्यूरेटली नहीं होगी, एकदम प्रिसाइज नहीं होगी, तो वो चीज़ें वर्क नहीं करेगी। अगर आप ड्रोन बना रहे हो, अगर आपने थोड़ा सा भी कैलकुलेशन मिसमैच कर दिया तो वो कभी फ्लाई नहीं करेगा। तो एक्यूरेटली कर ले सकते हैं, ऐसे एग्जांपल ले सकते हैं, पिक देख के ऐसे याद कर सकते हैं। ये इजी वर्ड्स है, आपको ऐसे याद हो जाएंगे। नेक्स्ट हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेक्शन आ गया, जिसमें अभी तक हम लोगों ने बीस वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पढ़ रखा। अब हम इक्कीसवें वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की तरफ चलते हैं। तो आज का है एडिक्ट। एडिक्ट मतलब होता है लत या नशेबाजी। एडिक्टेड सुना ही होगा कि एडिक्ट हो जाते हैं कोई अल्कोहल के, हम लोग आजकल मोबाइल के हो गए हैं। तो a person who is physically dependent on a substance और हार्मफुल ड्रग्स, या तो किसी सब्सटेंस पे फिजिकली डिपेंडेंट हो जाए या फिर ड्रग्स पे। आप देख पा रहे हैं इस पिक में ये लड़की ड्रग्स की शिकार हो रखी है, देख सकते हैं इसका चेहरा कैसा बिगड़ गया। और ये तो आज के लोगों के लिए है, स्टूडेंट्स के लिए, ये सब फ़ोन से बंधे पड़े हैं, एडिक्शन लगी पड़ी है फ़ोन की। बिना फ़ोन के हमारा ना खाना पचता है ना हमें नींद आती। चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट है अधीर। अधीर मतलब होता है पालन करना, believe in and follow the practices of. कोई भी प्रैक्टिस होगा या फिर कोई बिलीफ होगी, उसकी प्रैक्ट उसको फॉलो करना ही अधीर कहलाता है, पालन करना। अगर कोई रूल बना है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो रूल्स बने हैं तो हम उसको पालन करते हैं, तो अधीर कह सकते हैं। इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे कंप्लाई, फॉलो।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एडोलेसेंस। एडोलेसेंस का मतलब होता है किशोरावस्था। ये ऐसा पीरियड होता है जो बिगिनिंग होता है प्यूबर्टी से और एडल्टहुड पे ख़त्म होता है, ठीक है। The period between the beginning of puberty and adulthood. हम सब इस फेज से गुजरते हैं। जैसे कि गर्ल्स में 10 से 14 साल, 10 से 12 साल के बीच में होता है, 10 से 12 साल के बीच में स्टार्ट होता है और जब तक हम टीनेज में नहीं पहुंच जाते हैं तब तक ये एडोलेसेंस पीरियड ही कहलाता है। बॉयज में 14 से होता है जब तक हमारा टीनेज ख़त्म ना हो जाए। तो Synonyms क्या हो सकते हैं? टीनेज, जुवेनाइल। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एडोनिस। एडोनिस मतलब होता है खूबसूरत नौजवान। पिक देख सकते हैं यहाँ पे, एन एक्सट्रीमली यंग मैन, ऐसा एकदम यंग मैन देख सकते हैं कि इनका बॉडी वॉडी एकदम परफेक्ट है, तो ये एकदम खूबसूरत सा बंदे हैं। तो ऐसा आप पिक देख के याद कर सकते हैं, याद कर सकते हैं ये बंदा, इसके बॉडी वॉडी है एकदम, लोगों को ऐसे ही लोग पसंद आते हैं जिनके बॉडी एकदम परफेक्ट शेप हो बॉडी में, तो खूबसूरत नौजवान। चलिए नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट है एडवोकेट। आप सभी को पता होगा एडवोकेट मतलब होता है वकील। A person who support और speak in favour of something. किसी भी लीगल मैटर में जो आपके सपोर्ट में खड़ा हो, आपके फेवर में हो, तो वो एडवोकेट ही होता है, वकालत ही करता है वकील लोग। Synonyms हो सकता है बैकर, सपोर्टर। चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट है अ क्लोज फिस्टेड पर्सन, कंजूस आदमी, अ मीजर। अगर किसी का फिस्ट मतलब कि मुट्ठी एकदम क्लोज हो, एकदम पूरा बंद कर रखा हो, अगर उसमें अगर पैसे की बात करें तो बहुत कम पैसा आएगा, चिल्लर ही आएगा, तो वो क्या है, कंजूस व्यक्ति, वो अपनी जेब ढीली नहीं करता है जल्दी, तो कंजूस पर्सन ही। ये देख रहे होंगे ये बेचारा अपनी गर्लफ्रेंड से तंग आ गया है तो इसको क्लोज फिस्टेड पर्सन बनना पड़ा है, नहीं तो बार बार शॉपिंग के लिए पैसे मांग रही थी, तो बेचारा चाह के भी इग्नोर तो नहीं कर सकता, लेकिन कुछ कम पैसे देगा, कंजूस बनेगा। तो चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट है a cold fish. Cold fish ऐसा व्यक्ति, आप इसको इंट्रोवर्ट भी कह सकते हैं क्योंकि ये भावनाओं को साझा नहीं करता है। ऐसा व्यक्ति जो अपने भावनाओं को किसी के साथ शेयर ही नहीं करता है, अपनी फीलिंग्स को शेयर न करे, तो इंट्रोवर्ट भी बोल सकते हैं। अगर ठंडी हो मछली तो कोई खाना पसंद नहीं करता, तो ऐसे आप याद कर सकते हैं। Someone who seems unfriendly and who does not share his feelings. तो देख सकते हैं आप ये कपल है, ये दोनों एक दूसरे से अपनी फीलिंग्स शेयर नहीं कर पा रहे हैं, तो इनको कह सकते हैं कि don't be a cold fish. चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट मैंने फिश से रिलेटेड कुछ इडियम्स थे उसको यहाँ पे रखा है ताकि आप एक साथ पढ़ ले तो आपको एक बार पढ़ा हुआ रहेगा तो exam में ऐसे आ भी गए तो आपको कभी भी दिक्कत ना होगी। तो ये है, एक है बिग फिश, बड़ी मछली। अगर मछली छोटी छोटी मछली हो तालाब में, उसमें बड़ी मछली आ जाए तो क्या करते हैं हम, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सब उसी के पीछे भागते हैं कि देखो देखो बड़ी मछली है, बड़ी मछली देखने के पीछे भागते हैं। तो आप ऐसा करते हैं अगर किसी तालाब में बड़ी मछली निकले तो इम्पोर्टेंट ही होगी क्योंकि सब उसी को चाहेंगे कि मुझे बड़ी मछली मिले, तो an important person. Fish for compliments, तो इसका मतलब होगा try to manipulate people into praising you. कोई भी मछली है जो कि एकदम सुंदर दिख रही है तो वो कम्प्लीमेंट चाहती है, मतलब कि कोई चाहता है बंदा कि आप हमको कम्प्लीमेंट दे, तो फिश पर कम्प्लीमेंट्स कह सकते हैं। फिश आउट ऑफ वाटर, अगर हम फिश को पानी से बाहर निकाल दे तो क्या होगा, अनफैमिलियर सिचुएशन में होगी तो मर सकती है। तो इसका क्या मतलब होता है, a person who is in unfamiliar और कंफ्यूजिंग सराउंडिंग। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, you can't make fish of one and fall of others, people must be treated equally. अब किसी के लिए ऐसा नहीं है कि किसी के लिए मछली लाओगे किसी के लिए सना चीज़ लाओगे, ऐसा नहीं कर सकता किसी के लिए, तो सबके लिए इक्वल चीज़ लाओगे, तो मतलब कि पीपल को इक्वली ट्रीट करना चाहिए, इस ईडियम्स का मतलब हुआ। और नेक्स्ट ईडियम और different kettle of fish not comparable. मान लीजिए कि एक आपके पास केटल है, उसमें बहुत सारी मछली, गोल्ड फिश रख दी, कतला रख दी, रोहू रख दी, तो आप सब डिफरेंट है तो उसको कंपेयर नहीं कर सकते कि अब ये गोल्ड फिश है तो गोल्डन कलर है तो मेरी रोहू क्यों नहीं है, कतला क्यों नहीं है, तो सबकी अलग अलग क्वालिटी है, तो आप इसको कंपेयर नहीं कर सकते, तो डिफरेंट केटल ऑफ फिश हो गए। बेटर फिश टू फ्राई, अगर आपको फिश खाना हो तो क्या करेंगे, सबसे इम्पोर्टेंट और चीज़ ही चूजेंगे कि वो फिश हो जो कि बहुत ही खास हो सब कुछ में, तो वही है बेटर फिश का मतलब more important matter to deal with, जो इम्पोर्टेंट हो। बेटर फिश मतलब important. Drink like a fish, fish की मछली की तरह पानी पीना, मतलब मछली पानी में है ही तो उसको पानी पीना के मतलब कि बहुत ज़्यादा एक्सेसिव हो जाएगा, तो इसका मतलब है drink excessive amount of alcohol. Like shooting fish in a barrel, मतलब वेरी इजी टास्क। अगर आपको कोई बैरल हो, ऐसा बैरल होता है ना, बैरल में अगर आपको कहा कि कोई मछली से भरा पड़ा है और कह रहा है कि मछली मारो, तो मछली पकड़ना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसके पास ज़्यादा जगह ही नहीं तो वो भागेगा कहाँ, मतलब कि बहुत ही आसान चीज़ है। अ फिश स्टोरी, कोई मछली की कहानी सुना रहा है, मतलब बहुत झूठ बोल रहा है। अब किसी ने सुनाया कि मछली थी वो पेड़ पे चढ़ गई, वो यहाँ गई, ये ऐसे डेंजरस काम की, वैसे डेंजरस काम की, तो वो एक झूठ ही होगा, क्योंकि फिश बहुत नॉर्मल सी होती है, पानी में रहती है, तो वो ऐसे पेड़ पे नहीं चढ़ सकती, कोई डेंजरस काम नहीं कर सकती। नाइदर फिश नॉर फाउल, जिसका मतलब होता है of indefinite character and difficult to identify और क्लासीफाई। तो चलिए आज बहुत फिश फिश पढ़ लिया, चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं क्या है। नेक्स्ट है हमारा अ कक्कू इन नेस्ट, मतलब अवांछनीय घुसपैठिए, एन अनवेलकम इंट्रूडर। तो आपको पता होगा कक्कू की कहानी कि कक्कू अपना नेस्ट नहीं बनाता है, कक्कू जो है कभी भी अपना नेस्ट नहीं बनाता। जब अंडा देने की बात आती है तो किसी और बर्ड के, जो ज़्यादातर कौवे में या फिर किसी और बर्ड में जाके अपना अंडा छोड़ाती है, ताकि जब बच्चा होता है तो सारे बच्चे एक जैसे दिखते हैं, तो उनकी माँ को पता भी नहीं चलता कि ये इंट्रूडर है या कौन है, तो वो उसको पाल लेती है। फिर बाद में पता चलता है कि अरे ये तो उनका बच्चा था ही नहीं। तो इसलिए कहते हैं कि कक्कू इन नेस्ट मतलब कि अन अनवेलकम इंट्रूडर है, जिसको हम बुलाना नहीं चाहते थे लेकिन आ गया।
चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट है आप कट एबव समथिंग, मतलब बेहतर, सुपीरियर टू। अगर हम कोई भी चीज़ किसी भी चीज़ के ऊपर कट करेंगे मतलब सुपीरियर है। अगर मान लीजिए कि आप कोई भी चीज़ लाएं, अपने लिमिट सेट कर रहे हैं, तो आपका लिमिट सबसे ऊपर है, कट किया है आपने, जहाँ पे टच किया, मान लो कि कट किया तो वो सबसे ऊपर किया, मतलब आप सबसे सुपीरियर हो। तो ऐसा कर सकते हैं, कट जब भी लगाएंगे, अगर ऊपर लगा रहे हैं कट तो सुपीरियर होगा। तो हमारे इंडियन एयरफोर्स की बात करें तो उनके जो हौसले हैं वो कट एबव है, बहुत सुपीरियर लोग होते हैं, अपने फ्लाइट को भी सुपीरियर वे में उड़ाते हैं। चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट है और डैम्प स्क्यूब। डैम्प स्क्यूब का मतलब होता है ऊंची दुकान फीका पकवान, मतलब कि निराशाजनक परिणाम। A disappointing result, a situation or event which is much less impressive than expected. जैसा आप एक्सपेक्ट किए थे वैसा हुआ नहीं। मान लीजिए कि आपने फायर क्रैकर, नए नए ब्रांड का फायर क्रैकर बना किसी भी एक्स वाई जेड कंपनी का, उसके बहुत ऐड देख लिया आपने, ये ऐड दिखा रहा है कि ये सबसे बेस्ट है, इसकी आवाज़ अच्छे है, ये बहुत अच्छे से फूटता है। लेकिन जब आप उसको लेके आए, खरीदा, उसको जब जलाया तो सारे फुस हो गए, कोई भी अच्छे से फूटा ही नहीं, किसी के ना साउंड अच्छे थे ना क्वालिटी अच्छी थी। तो आप क्या कहोगे कि ऊंचा दुकान था लेकिन पकवान फीका था, मतलब कि उसने क्वालिटी में कंप्रोमाइज़ कर दिया, जितना ऐड में दिया था वैसा निकला नहीं, मतलब डिसअपॉइंटिंग रिजल्ट हुआ टोटल। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा सेक्शन आ गया पेंडोरा बॉक्स, जिसमें आपको पता है कि हम ग्रामर के बेहतरीन रूल की बात करते हैं, जिसकी वजह से हम एरर और डिटेक्शन वाले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, सेंटेंस इंप्रूवमेंट वाले को, ताकि हमारी कहीं पे भी ग्रामर की भी प्रैक्टिस हो जाए, ग्रामर भी हमारा ना छूटे vocab के साथ। तो अभी सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट्स के चल रहे हैं सेक्शन, जिसमें आज फिफ्थ रूल है कि अगर कोई सब्जेक्ट और और नॉर से जुड़े हो और उनके नंबर अलग अलग हो, जैसे कि कोई सिंगुलर हो कोई प्लूरल हो, ऐसे भी हो सकते हैं ना कि कहीं पे सिंगुलर और प्लूरल को हम और नॉर से जोड़ रहे हैं, तो उसका जो वर्ब होगा वो हमेशा प्लूरल होगा और वर्ब के पहले जो भी सब्जेक्ट होगा वो प्लूरल ही होगा। जैसे कि आप एग्जांपल में लिख सकते हैं, neither the assistant masters nor the head master was present. तो यहाँ पे वाज भी गलत है और यहाँ पे अगर वेयर लगाते तो हमें प्लूरल चाहिए, प्लूरल जो होंगे सब्जेक्ट वो चाहिए, तो हम इसको रिप्लेस करेंगे कैसे, neither the head master nor the assistant masters were present. तो आपको ये चीज़ याद रखनी होगी कि और नॉर हो और कहीं पे डिफरेंट नंबर्स हो, सब्जेक्ट में नंबर्स डिफरेंट हो, कहीं पे सिंगुलर कहीं पे प्लूरल हो, तो वर्ब तो प्लूरल होगा ही। साथ में आपको ये याद रखना है कि जहाँ पे वर्ब प्लूरल लगा हो उससे पहले जो सब्जेक्ट आ रहा है वो भी प्लूरल ही है।
ठीक है, तो चलिए बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आंसर का सेक्शन है, जहाँ पे हमने चार दिन का ssc cgl फर्स्ट दिसंबर के चारों शिफ्ट की बात कर लिए। तो आज हमारा है ssc cgl सेकेंड दिसंबर का शिफ्ट फर्स्ट की बात करेंगे। तो आपको मिलेगा दस सेकंड और आपको इस दस सेकंड में इस क्वेश्चन का आंसर करना होगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका है वन वर्ड सब्स्टिट्यूट बताना है plants of a particular region. उसके चार ऑप्शन है फ्लोरा, फ्लिंच, फौना, फ्लोट्सर। तो चलिए इसी के साथ आपका टाइम खत्म हो गया, आप लोगों ने आंसर दे रखा होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा फ्लोरा। किसी पार्टिकुलर रीजन के जो प्लांट होते हैं उसको फ्लोरा कहते हैं। अगर एनिमल्स की बात कर रहा होगा तो फौना होता है। तो फ्लिंच देख लें, यहाँ पे फ्लिंच होता है दर्द या दर्द, या दर्द होगा या किसी के दर्द से क्या करता है एकाएक पीछे हट जाना, दर्द होगा तो एकाएक पीछे हट जाना, इसको हम कह सकते हैं रिक्वाइल, इसको कह सकते हैं रिक्वाइल। कोई काम कर रहे थे आपको अचानक दर्द होने लगा तो आप पीछे हट जाते हैं। अगर सीढ़ी चढ़ रहे हैं और आपके पैर में दर्द होने लगा तो आप ऊपर नहीं चढ़ पाते, फिर नीचे आ जाते हैं, इसको फ्लिंच कह सकते हैं। और बात आई फ्लोट सैम की, तो फ्लोट सैम क्या होता है, पानी में तैरने वाला जहाज का मलबा होता है, जिसको रेकेज कह सकते हैं, रेकेज, रेकेज बोल सकते हैं। और क्या बोल सकते हैं, डेब्रिस, डेब्रिस भी बोल सकते हैं। और चलिए इतना है Synonyms काफ़ी है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताना है, इसमें भी दस सेकंड मिलेंगे। A shortened version of a larger work, summary, precise, shorts, abridgement. चलिए आपका टाइम अप हो गया, आप लोगों ने अभी तक आंसर दे रखा होगा। तो इसका राइट आंसर है अब्रिजमेंट। आपने पढ़ा है vocab में, मैंने पढ़ाया था अब्रिजमेंट मतलब कि शॉर्ट कर देना। अगर दो लंबी डिस्टेंस होगी उसको शॉर्ट करने के लिए क्या करते हैं, उसमें ब्रिज बना देते हैं। ठीक है, समरी, प्रिसाइज, शॉर्ट्स, ये सब Synonyms है। एकदम छोटा करना, शॉर्ट एंड करना। ये लिखावट को जो लिखते हैं ना हम लोग कॉम्प्रिहेंशन वगैरह, उसी के प्रीसीज लिखते हैं, उसके शॉर्ट्स कर देते हैं, उसके समरी बना लेते हैं। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको Antonyms बताना है मोबिल का, और उसको आपको मिला भी एक सेंटेंस, आप सेंटेंस पढ़ के भी उसमें अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसका Antonyms का यूज करना है कौन सा होगा। तो चलिए आपका टाइम अप हो गया, आप लोगों ने अभी तक दे दिया होगा आंसर। इसका आंसर जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा है, स्टैंडिंग। मोबिल मतलब क्या होता है, गतिशील, जो गति में हो, एबल टू वॉक कह सकते हैं, able to move, moving, mobile है तो मूविंग होगा। और क्या बोल सकते हैं, स्प्राई बोल सकते हैं, और क्या बोल सकते हैं, मो-, मोटाइल बोल सकते हैं।
और इसके एक सिनोनिम्स, अगर सिनोनिम्स की बात करते तो मूविंग, स्प्राई, मोटाइल। स्टैंडिंग मतलब होता है स्थिर, सिनोनिम्स हो जाएगा स्टिल, स्टिल भी लिख सकते हैं। इंटरेस्टिंग मतलब हो जाता है एब्जॉर्बिंग, जो कि आपको मैंने सिनोनिम्स में भी बताया था। इंटरेस्टिंग है मतलब एब्जॉर्बिंग है, ग्रिपिंग है, ग्रिपिंग भी बोल सकते हैं। इनसाइड मतलब होता है अंदर। स्ट्रेंज जो कि अनयूजुअल हो, अनकॉमन हो, बिजेर भी बोल सकते हैं, बिजेर भी होता है इसका सिनोनिम्स। वियर्ड भी होता है, वियर्ड, अनयूजुअल, अनकॉमन ये भी बोल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिनोनिम्स पूछा है हमें वर्ड एग्जल्टेशन का। आपको 10 सेकेंड मिलेंगे। ऑप्शन फर्स्ट है dejection, second ecstasy, third satisfaction, fourth है एलोबरेशन। चलिए आपका टाइम अप हो गया है, आप लोगों ने आंसर दे रखा होगा अभी तक कमेंट सेक्शन में। तो इसका जो सिनोनिम्स होगा एक्सटेसी होगा। एग्जल्टेशन मतलब क्या होता है? उमंग, उमंग, उमंग। और इसके हम सिनोनिम्स की बात करें तो एक तो एक्सटेसी हो गया, फिर क्या हो सकता है गस्ट। डिजेक्शन मतलब होता है हताश या निराश होना, मतलब कि आप कह सकते हैं इसको डिस्पेयर, डिस्पेयर, डिसअपॉइंटमेंट, एक्सटेसी तो इसी का सिनोनिम्स है। सेटिस्फैक्शन मतलब होता है कंफर्ट, अचीवमेंट, संतुष्टि, कंफर्ट, इसको हम कह सकते हैं कंफर्ट। इलेबोरेशन का मतलब हो सकता है एम्पलीफिकेशन। इलेबोरेशन को कहते हैं विस्तार, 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 इलेबोरेट करना, एडॉर्नमेंट होता है, एम्पलीफिकेशन होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। नेक्स्ट हमसे पूछा है एंटोनिम्स अपोज का। ये तो बहुत इजी क्वेश्चन, 10 सेकेंड मिले हैं आपको, आंसर करना है 10 सेकेंड में, फटाफट कीजिए आंसर, आंसर कीजिए। ऑप्शन है एम्बॉडी, रसिस्ट, इनकरेज, इलेक्टिव। बहुत आसान क्वेश्चन है, आप लोगों ने अभी तक तो आंसर कर ही दिया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा इनकरेज। एंटोनिम्स पूछा है अपोज का। अपोज मतलब क्या होता है? विरोध करना। क्या होता है? विरोध करना। अगर आप इसके सिनोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा रसिस्ट, ये इसके सिनोनिम्स ही हैं। फाइट, फाइट, रिपेल, रिपील भी हो सकता है इसका। और, और बात करें तो डिफाई भी होगा। और इम्बडी मतलब होता है, क्या होता है? किसी बात का श्रेष्ठ होना। इम्बॉडी मतलब किसी बात, बात का श्रेष्ठ एग्जाम्पल होना। कोई भी बात हो, कोई भी चीज़, तो उसका एकदम परफेक्ट एग्जाम्पल बोलते हैं ना, आइडल एग्जाम्पल, वही होता है इम्बॉडी। इसको हम बोल सकते हैं परसोनिफाई, परसोनीफाई भी बोल सकते हैं और इपिटोमाइज भी बोल सकते हैं, इपिटोमाइज। मैं ऐ-, ऐसा प्रोनाउंसिएशन इसलिए करता हूँ ताकि आप वर्ड्स पकड़ो, इपिटोमाइज, तो आपको याद रहेंगे, क्योंकि स्पेलिंग की भी ज़रूरत पड़ती है हमें exam में। अगर हमारा स्पेलिंग सही होगा तो इनकरेक्ट, इनकरेक्ट वाले भी सेक्शन जाएंगे और हमें वर्ड याद रहेगा। प्रोनाउंसिएशन अब जो इसके करेक्ट होते हैं वो कभी भी सुधार सकते हैं। exam में चाहिए कि हमें वर्ड याद रहे, नहीं तो फिर हम प्रोनाउंसिएशन के पीछे जाएंगे तो vocab हमारी हमेशा वीक रहेगी, हमें वर्ड्स ही नहीं पते होंगे, मतलब ही नहीं पता होगा। छोटे-छोटे जब हम इसे तोड़ते हैं अपने लेमन लैंग्वेज में तो हमें चीज़ें बड़ी जल्दी याद होती है और हम अपना Mnemonics खुद बना पाएंगे, इसलिए मैं करता हूँ। रेसिस्ट इसी का हो गया विरोध करना। इनकरेज मतलब होता है हिम्मत बढ़ाना, to give hope, give hope बोल सकते हैं। अपलिफ्ट, अपलिफ्ट, अपलिफ्ट भी बोल सकते हैं, इंस्पायर भी बोल सकते हैं और स्टीर भी बोल सकते हैं। इलेक्टिव मतलब जो ऑप्शनल होगा, अल्टरनेटिव्स होगा। चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट हमारा पूछा है Antonyms बताना अंडरलाइन वर्ड का, इसके लिए आपको 10 सेकंड मिलेंगे। अ, वर्ड है इंडिस्पेंसेबल और चार ऑप्शन है सुपरफ्लुअस, रिलेंटलेस, विजिलेंट और अनप्रेसिडेंटेड। तो चलिए जल्दी जल्दी बताइए कि इसका क्या होगा आंसर। तो आप लोग अभी तक आंसर बता ही चुके होंगे। इसका जो आंसर होगा Antonyms पूछा तो वो होगा सुपरफ्लुअस। तो हम जान लेते हैं कि इंडिस्पेंसेबल मतलब होता क्या है, मतलब जो कि बहुत नेसेसरी हो, परम आवश्यक। क्या बोल सकते हैं, परम आवश्यक, परम आवश्यक बोल सकते हैं, आवश्यक जो कि बहुत ही नेसेसरी हो, इनवेटेबल हो या फिर इंडेफी-, इंडेफिडेबल, इसको बोल सकते हैं इनइविटेबल, इनइविटेबल, इनइविटेबल। ऐसे याद करोगे ना तो आपको वर्ड्स एकदम करेक्टली होंगे। और बोल सकते हैं इनडेफिजिबल, इनडिफिजिबल, फिजिबल, ऐसा करके याद कर सकते हो। सुपरफ्लुअस इसका Antonyms है मतलब कि फालतू, सुपरफ्लुअस फालतू जो रिडंडेंट होते हैं, ज़्यादा आ जाए, अनयूज, एक्स्ट्रा, ये इसके Synonyms है, रिडंडेंट, अनयूज, एक्स्ट्रा। रिलेंटलेस का मतलब होता है लगातार, जो कि बिना थके जाए, कांस्टेंट बोल सकते हैं, constant, constant, continue, non stop बोल सकते हैं। विजिलेंट होता है जो कि अलर्ट हो, वॉचफुल हो, चौकस। इसके Synonyms मैं बोल देता हूँ, आप लिख लो, अलर्ट, वॉचफुल, वाइड अवेक।
और लास्ट वर्ड है अनप्रीसिडेंटेड। अनप्रीसिडेंटेड मतलब होता है अभूतपूर्व, जिसका कोई मैच ना हो, अनकॉमन, जो कॉमन ना हो, स्ट्रेंज, बिजेयर भी बोल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट वर्ड है, नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे ईडियम पूछा है ब्रेक द आइस का। दस सेकेंड मिलेगा, फटाफट आंसर कीजिए। चार ऑप्शन है, बहुत ईजी है ईडियम जो बहुत बार पूछा जा चुका है, ssc ने बहुत पूछा है, तो आपको अभी तक याद ही हो गया होगा इसके लिए। तो चलिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा fourth, make people meeting first time feel more comfortable. Break the ice मतलब होता है चुप्पी तोड़ना। और आप किसी पर्सन से पहली बार मिलोगे तो कैसे कैसे उसको कंफर्टेबल करोगे? जब आप उससे बात करोगे वो भी आपसे बात करेगा तभी तो कंफर्टेबल फील करोगे, नहीं तो आप भी चुप रहोगे वो भी चुप रहेगा तो अनकंफर्टेबल फील होगा। तो आप क्या चाहते हो कि किसी से फर्स्ट इंप्रेशन पड़े तो बहुत ही अच्छा पड़े, दोनों कंफर्टेबल हो। जैसे कि आप रिलेशनशिप में हो, डिस्टेंस रिलेशन में आप अपने गर्लफ्रेंड से मिलने गए या बॉयफ्रेंड से मिलने गए, फर्स्ट टाइम गए तो आपको ब्रेक द आइस करना पड़ेगा, आपको चुप्पी तोड़नी पड़ेगी, एक दूसरे से बात करनी पड़ेगी ताकि आप लोग कंफर्टेबल फील कर सको। तो ऐसे याद कर सकते हो आप। चलिए नेक्स्ट, आज के लिए बस इतना ही। आज का हमारा क्वेश्चन सेक्शन एंड हो गया। तो आज का क्लास आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि वो भी vocab की क्लास कर पाएँ और vocab सीख पाएँ और अपने Mnemonics बना पाएँ। क्योंकि यूट्यूब पे लोग अच्छे अच्छे प्रोनाउंसिएशंस बहुत ही वास्ट अंग्रेजी की यूज करते हैं, लेकिन हमें उससे मतलब नहीं होता। हमें exam निकालना है तो हमें वर्ड्स चाहिए, हमको उसके Mnemonics चाहिए जो कि लेमन लैंग्वेज हो, जो हम खुद बना पाए। ऐसा ना हो कि किसी का रटा रटाया हो तो फिर वो उनको याद होता है, आपको नहीं होता। लेकिन जब आप उसको तोड़ पाओगे वर्ड को, मैं वही सिखा रहा हूँ कि वर्ड को तोड़ना या अपने लेमन लैंग्वेज में जो कॉमन लैंग्वेज होता है उसमें जब तोड़ना सीख जाओगे तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा vocab याद करना। और आपको एक और फायदा होगा, जब आप तो छोटा छोटा तोड़ के बोलोगे तो आपको स्पेलिंग्स उसके याद हो जाएंगे, तो स्पेलिंग्स करेक्टली इनकरेक्टली वाले भी आपके ये दो नंबर चार नंबर के आते हैं तो वो आपके सही हो जाएंगे। तो vocab से बहुत फ़ायदा है, तो आप शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों में जिनको ज़रूरत है। और आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आपको पता है कि रोज़ ये पाँच पी एम पे आता है, तो जुड़ना ना भूलें। और जितने भी क्वेश्चन आपके सही होंगे उसको पक्का कमेंट में लिखे कि आपके इतने क्वेश्चन सही हुए और आपने क्या सीखा। और आप कुछ नया जानते हो कि मैं इसके Mnemonics बना सकता हूँ, तब वो भी कमेंट में करें ताकि हम उसको आगे इंक्लूड कर सकें। आपका ही अच्छा है, भलाई होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।